नमस्कार किसान भाइयों, मेरा नाम है Ranjeet और आप देख रहे हैं एग्रीकल्चर फार्मिंग। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे धान में लगने वाले कीटों के लिए Syngenta की Chess insecticide के बारे में कि Chess ये एक नया Chemistry कीटनाशक है जो चावल के पौधों के चूसने वाले कीटों के खिलाफ शक्तिशाली नियंत्रण प्रदान करता है। तो हम इस Video में Chess कीटनाशक के बारे में पूरी Detail में बात करेंगे कि Chess कीटनाशक में Technical क्या है और ये कैसे काम करता है, इसको धान के अलावा कोई और फसलों में डाल सकते हैं नहीं, और ये कौन-कौन सी फसलों के कौन-कौन से कीटों को Control करता है, इसकी मात्रा क्या है, इसका रिजल्ट कितने दिन का है और इसकी कीमत क्या है। तो ये सब कुछ बात करेंगे इस Video में। और जो किसान भाई हमारे चैनल पर पहली बार आए तो Video के नीचे दिए गए लाल रंग के बटन को दबा दीजिए ताकि खेती संबंधी नई नई Video आपको समय समय से मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो किसान भाइयों, सबसे पहले बात करेंगे Chess क्या है। Chess एक बहुत ही प्रभावी समाधान है जो फसलों को चूसने वाले कीटों से बचाता है और फसल की सुरक्षा और लाभ प्रदान करता है। और ये वर्ल्ड क्लास तकनीक है जो तेले पर तत्काल और बहुत ही प्रभावी नियंत्रण है। और इसमें Technical है pymetrozine 50% W G. W G का मतलब वाटर डिस्पर्सिएबल ग्रैनुअल, मतलब जो पानी में आसानी से घुलने वाले ग्रैनुअल्स। और ये एक कॉन्टैक्ट एंड इंजेक्शन इंसेक्टिसाइड है। इसके अलावा ये transcellular and systemic mode of action वाली भी इंसेक्टिसाइड है, मतलब ये आसानी से हरी पत्तियों में प्रवेश करता है और पौधों के सभी भागों में पहुंच जाता है, ऊपर और नीचे की ओर दोनों तरफ फैलता है, जिससे कीट उस पौधे को खाते हैं तो कीट लकवाग्रस्त हो जाते हैं, जिससे एक घंटे के अंदर खाना और कीट अंडे देना बंद कर देते हैं और भूख से मर जाते हैं और कीटों की गतिविधि को एक से चार दिन में ख़त्म कर देते हैं। और Chess लाभकारी कीटों के लिए बहुत सुरक्षित है, जिससे इसका पर्यावरण पर बहुत कम प्रभाव है और ये कीटनाशक ब्लू लेवल में आती है। इसके अलावा Chess को डब्ल्यू जी फॉर्मुलेशन में तैयार किया गया है जो कि आसानी से पानी में मिक्स हो जाता है और Chess चूसने वाले कीटों के खिलाफ शक्तिशाली नियंत्रण प्रदान करता है, मतलब स्प्रे के पंद्रह मिनट बाद Chess का असर दिखने लगता है। और अब बात करते हैं कि Chess कीटनाशक कौन-कौन सी फसलों के कौन-कौन से कीटों को Control करता है। तो किसान भाइयों, धान की फसल में ब्राउन प्लांट हॉपर्स मतलब तेला और लीफ हॉपर्स को प्रभावी ढंग से Control करता है। आम की फसल में हॉपर्स को Control करता है और टमाटर, आलू, कपास आदि फसलों में एफिड्स, वाइट फ्लाई और सभी प्रकार के चूसने वाले कीटों को Control करता है। अब बात करते हैं इसकी मात्रा के बारे में। तो किसान भाइयों, इसकी मात्रा है 120 ग्राम प्रति एकड़ और आप स्प्रे में 150 से 180 लीटर प्रति एकड़ पानी का प्रयोग करें ताकि आपको रिजल्ट पूरा मिले। और Chess उपज बढ़ाने के साथ साथ बेहतर फसल सुरक्षा भी प्रदान करता है, क्योंकि ये तेज़ी से पत्तियों और तनों द्वारा पूरे पौधों में फैल जाता है। अब बात करते हैं इसके रिजल्ट के बारे में। तो इसका रिजल्ट 20 से 22 दिन तक रहता है और इसका पैकिंग साइज आता है 120 ग्राम, 250 ग्राम, 500 ग्राम और 1 केजी और 120 ग्राम पैक की कीमत है 800 रुपये। और किसान भाइयों, आप किसी भी अच्छी कंपनी का pymetrozine 50% WG ले सकते हैं। सबका काम एक ही जैसा होता है, कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं होता।
उम्मीद करता हूँ आप सभी को Syngenta की Chess कीटनाशक के बारे में दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। और किसान भाइयों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।